Hi everyone, welcome to our channel, Frickate Stop. If आपको हमारे आज की वीडियो पसंद आए तो please like it and share it with your friends. So guys, अभी तक हम previous वीडियो में बात कर चुके हैं RCB, MI, CSK and Delhi Capitals की वो चार retention picks of the player जो फ्रेंचाईजी IPL 2022 में ले सकती हैं. और आज हम बात करने जा रहे हैं KKR के उन चार players के उपर. अगर पिछले सीजन में किसी फ्रेंचाईजी सबसे जादा शौकिंग सर्प्राइज और इंप्रेस किया हैं तो वो है कॉलकाता नाइट फ्राइडर्स. From nowhere to the finalist of the 14th edition. एलिग निशर को चुकर के के उन ने खुद को फाइनल्स तक प्रेजेंट किया है और बड़े-बड़े टेबल टॉपर्स जैसे डेली कापिटल्स, रोयल चेनल्स बांगरोर को हरा के खुद को फाइनल्स तक एस्टाबलिश किया है अब हम बात करेंगे उन चार प्लेयर्स ही जो टीम मेगा उक्शन से पहले हिटेंग कर सकती है सबसे पहले आते हैं और राउंडर वैंकटेश आयर्स ता इमर्जिंग यंग प्लेयर फॉक केकिया जिनके आने से टीम में बस अप ब्रिंगिंग हुई है इन्होंने ऐस अन ओपनर टीम को संभाला है ऐस अ बोलर टीम को विकिर्स दिलाए है कुल मिला के वो वन मैल आर्मी शो दिखाया है अयर्ण ने तो इनका तो पिक होना बनता है दूसरे नमबर पर आते हैं मिस्ट्रे स्पिनर ओफ अरुन चॉक्रिवर की केकेयार की मोस्ट वैलेबल इंडियन प्लेयर हर बार बोल से इन्होंने कुशिल विकिर्स दिलाए है और खुद को एकनॉमिक लिए मेंटेंग भी रखा है और यही खासियत इन्हें केकेयार से जुड़े रहने पर मजबूर करेगी तीसरे और चौतरे नमबर पर ओवरसीज प्लेयर रहेंगे जो की KKR की most experienced ones है जो की है Sunil Naren and Andrew Russell दोनों ही टीम के valuable asset है और astonishing all-rounder भी चाहे batting हो या bowling इनका dedicated performance हमेशा से opposition पर भारी पड़ा है तो KKR management बिल्कुल भी नहीं चाहेगी इन्हें auction में रिलीस करना So friends, these were our pick of 4 players who would be retained by KKR for IPL 2022 You can share your players as well as with us in our comment section So guys, आज के लिए बस इतना ही Stay tuned to our channel for more KKR updates Thank you